लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षी दलों पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र की मजबूती के लिए परिवारवाद से मुक्ति जरूरी है। मोदी ने परिवारवादी पार्टियों और तुष्टिकरण की नीति को लोकतंत्र के लिए नुकसानदेह बताया है। मोदी ने कहा कि परिवारवाद ने हमारे देश को नोच लिया है।
सत्तर साल में ऐसे घर कर गई है, हमारी समाज व्यवस्था का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी-कभी तो हम आंख भी बंद कर देते हैं। अब आंख बंद करने का समय नहीं है। अगर सपनों को सिद्ध करना है, संकल्प को पार करना है, तो हमें ये आंख मिचौली बंद करके, आंख में आंख मिला करके तीन बुराइयों से लड़ना बहुत समय की मांग है। हमारे देश की सारी समस्याओं की जड़ में भ्रष्टाचार ने दीमक की तरह देश की सारी व्यवस्थाओं को, देश के सामर्थ्य, समर्थ, सामर्थ्य को पूरी तरह नोच लिया है। भ्रष्टाचार से मुक्ति, भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग हर इकाई में, हर क्षेत्र में। और मैं देशवासियों, मेरे प्रिय परिवारजनों, ये मोदी के जीवन का कमिटमेंट है, ये मेरे व्यक्तिगत व्यक्तित्व का एक कमिटमेंट है कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ता रहूंगा। दूसरा, हमारे देश को नोच लिया है परिवारवाद ने। इस परिवार ने, परिवारवाद ने देश को जिस प्रकार से जकड़ के रखा है, उसने देश के लोगों का हक छीना है। और तीसरी बुराई तुष्टिकरण की है। ये तुष्टिकरण ने भी देश के मूलभूत चिंतन को, देश के सर्व समावेशक हमारे राष्ट्रीय चरित्र को दाग लगा दिए, तहस नहस कर दिया है इन लोगों ने। और इसलिए मेरे प्यारे देशवासियों, इसलिए मेरे प्यारे परिवारजनों, हमें इन तीन बुराइयों के खिलाफ पूरे सामर्थ्य के साथ लड़ना है। भ्रष्टाचार, परिवारवाद, तुष्टिकरण, ये चुनौतियां हमारे।
स्वतंत्रता दिवस के मौके पर PM narendra modi के भाषण पर बिहार के डिप्टी सीएम tejashwiyadav ने पलटवार किया है। tejashwiyadav ने कहा कि प्रधानमंत्री अपने भाषण में राजनीति लेकर आए, आज के दिन ऐसा करना शोभा नहीं देता।
लोगों को उम्मीद थी कि पीएम रोजगार के अवसर, startup India, make in India, किसानों की आय दोगुनी करने पर बोलेंगे। tejashwiyadav ने कहा कि देश की जनता सब देख रही है, लेकिन कम से कम आज के दिन प्रधानमंत्री को राजनीति नहीं करनी चाहिए थी। विपक्ष का दावा है कि नरेंद्र मोदी ने अंतिम बार लाल किले से झंडा फहराया है। वहीं मोदी ने अगली बार फिर लाल किले से झंडा फहराने का दावा किया है। इस तरह की बयानबाजी से ये साफ हो गया है कि स्वतंत्रता दिवस पर भी 2024 के लोकसभा चुनाव का रंग चढ़ गया है। Bureau report, Qvive network.
परिवारजनों।